हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola G seventy two Android mobile phone में आप जो है 24 आवर्स फॉर्मेट सेटिंग को आप डिसेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑफ कैसे कर सकते हैं। और ये 24 आवर्स फॉर्मेट सेटिंग जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन करना है और आपको सेटिंग पेज में नीचे आना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा सिस्टम का, सिस्टम पर सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको सिस्टम के इस पेज में डेट एंड टाइम का ये ऑप्शन मिल जाता है, ठीक है। डेट एंड टाइम पे सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको डेट एंड टाइम के इस पेज में आपको सबसे नीचे 24 आवर्स फॉर्मेट का ये ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। इसके ठीक सामने जो बटन दे रखा है ना, इस बटन को आपको सेलेक्ट करना है, तो ये बटन आपका ऑफ हो जाएगा, यानी कि आपकी 24 आवर्स फॉर्मेट सेटिंग डिसेबल हो जाएगी इस तरीके से। अब ये 24 आवर्स फॉर्मेट सेटिंग जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी ये मैं आपको समझा देता हूँ। ये जो आपके मोबाइल फ़ोन में जो ये जो टाइम होता है ना, ठीक है, ये जो आपका पहले से पहले अगर कभी दोपहर के 12 बजे के बाद, दोपहर में 12 बजे के बाद आपको 13 लिखा हुआ जो दिखाई देता है होगा अगर आपके मोबाइल फ़ोन में, तो आपको जो है एक लिखा हुआ दिखाई देगा, ठीक है। ये सेटिंग जो है ऑफ करने के बाद आपको दोपहर के 12 बजे के बाद से आपको 1 2 3 4 5 6 ऐसे करके टाइम शो होगा, ठीक है। लेकिन ये सेटिंग जो है ऑफ करने से पहले आपका 12 बजे के बाद जो है 13 14 15 ऐसे दिखाता था, शो करता था टाइम, ठीक है। लेकिन अब आप जो है इस सेटिंग को ऑफ कर दिया है, तो ये अब जो है आपको दोपहर के बारह बजे के बाद से फिर से 1 2 3 4 5 6 इस तरीके के टाइम फॉर्मेट में आपको टाइम शो करेगा, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है डिसेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है। अब मैं आपको इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में, ठीक है। इसके लिए आपको करना है क्या है, मोबाइल का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग का ऑप्शन सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है 24 आवर्स फॉर्मेट, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपको नीचे की साइड में ऑप्शन शो हो जाएगा 24 आवर्स फॉर्मेट का, ठीक है। इसे सेलेक्ट करना है। इससे होगा क्या, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्टली इस सेटिंग पेज में लेकर आ जाएगा और इस सेटिंग को हाईलाइट करेगा। तो ये एक शॉर्टकट तरीका है इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।